नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं आपके साथ में मसाला छाछ की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी मसाला छाछ मैंने बनाया है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इसे मैंने कैसे बनाया है। मसाला छाछ बनाने के लिए सबसे पहले हमको लेना है दही। तो ये आधा लीटर दूध को मैंने जमा दिया था, आधा लीटर दूध का मैंने दही लिया है और अब इसको हम छाछ बनाएंगे। आप चाहें तो इसको मिक्सर में भी बना सकते हैं या फिर इलेक्ट्रिक ब्लेंडर से भी बना सकते हैं इसका छाछ। तो देखिए मैं तो ये जो मथानी होती है हमारी डेली यूज़ की, उसी से इसको मथ के इसका छाछ बना रही हूँ। बहुत अच्छे से इससे बन जाता है। तो इसको मैंने मथ लिया है और इसको डाइल्यूट करने के लिए हम पानी डाल देंगे। तो दही में हम पानी मिक्स कर देते हैं मथने के बाद में। पहले हमको पानी नहीं डालना है क्योंकि जब दही गाढ़ा होता है तब अगर हम इसको मथते हैं तो बहुत अच्छे से दही फिटा जाता है। अब इसके बाद मैंने इसमें पानी डाल दिया है तो ये बहुत अच्छा मठा हमारा तैयार हो गया। अब इसका मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने अदरक ली है, देखिए दो छोटे टुकड़े हैं अदरक के, तीन हरी मिर्च है छोटी और हरी धनिया है। इसकी डंडियाँ भी मैंने साथ में ली है हरी धनिया की। तो ये हमारा मसाला है। इसको मैंने देखिए अदरक के भी छोटे टुकड़े कर लिए हैं, मिर्च के भी और धनिया के भी हम छोटे टुकड़े कर लेंगे और इसको मैं पीस लेती हूँ। तो मैं सिलबट्टे में पीस रही हूँ, आप इसको मिक्सी के जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा है तो ये सिलबट्टे पे बहुत अच्छे से महीन हो जाएगा, इसलिए मैं इसको सिलबट्टे पे पीस लेती हूँ। इस पेस्ट को तैयार करने के लिए हम जिस भी चीज़ का यूज़ करें, हमको बस ये ध्यान रखना है कि बहुत महीन पेस्ट हमको तैयार करना है, क्योंकि जब हम छाछ में इसको मिक्स करें तो ये अलग नहीं होना चाहिए, छाछ के साथ बहुत अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए और पूरा फ्लेवर इसका छाछ में आना चाहिए। अदरक अलग से नहीं लगना चाहिए, धनिया अलग से नहीं लगना चाहिए, सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स होके सबका अलग अलग फ्लेवर बहुत अच्छे से आना चाहिए। तो इसका बहुत अच्छा फाइन पेस्ट देखिए मैंने रेडी कर लिया है और इसको हम छाछ में मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो ये पेस्ट को ज़्यादा भी बनाकर रख सकते हैं और डेली यूज़ कर सकते हैं फ्रिज में रख के। अब देखिए छाछ में मैं मसाला डाल रही हूँ सूखा वाला, तो ये है काली मिर्च। काली मिर्च मैं ग्राइंड कर दे रही हूँ। तो काली मिर्च मैंने लगभग वन फोर्थ चम्मच डाल दी है, एक चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सादा नमक, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे जीरा पाउडर और चटनी मैं डाल चुकी हूँ इसमें। ये देखिए चटनी मैंने पहले डाल दी थी, तो इसको मिक्स कर लेंगे। जो हरी धनिया, अदरक और हरी मिर्च की चटनी थी उसको हम अच्छे से मिला लेते हैं इसमें। और अब मथानी से भी बहुत अच्छे से मथ लेंगे इसको, जिससे कि सारा मसाला बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए छाछ में।
और मैंने इसमें ठंडा पानी डाल दी थी तो ये अच्छा ठंडा छाछ तैयार हो गया है। और इसको ग्लास में सर्व करने के लिए निकाल लेते हैं। ये हमारा मसाला छाछ रेडी है। अगर गेस्ट आए उनको देने के लिए, घर में पीने के लिए, बच्चों को भी ये बहुत पसंद आता है। आप खाने के साथ पी सकते हैं। जब भी आपको कोई ड्रिंक लेना है तो आप इसे ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा, आप एक बार ट्राई करेंगे तो आपको ज़रूर पसंद आएगी ये रेसिपी। और अगर आपको ये पसंद आए तो आप प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you for watching.